हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई हो बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। हम लोग बहुत ही शानदार प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं और आज भी आपके प्रश्न बहुत ही अच्छे हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्लास की और आज आपके सामने है पहला प्रश्न। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना के पीछे निम्नलिखित में से कौन से उद्देश्य थे? कौन से उद्देश्य की वजह से विश्व व्यापार संगठन को बनाया गया था, आपको ये बताना है। आपका पहला ऑप्शन है विविध देशों के बीच मुक्त व्यापार और संसाधन प्रवाह का संवर्धन। दूसरा करा बौद्धिक संपत्ति के अधिकारों का संरक्षण। तीसरा करा विविध देशों के बीच संतुलित व्यापार की व्यवस्था। और चौथा करा भूतपूर्व पूर्वी ब्लॉक के देशों और पश्चिमी विश्व के बीच व्यापार का संवर्धन। अब आपको मैं कोट दे दे रही हूँ। ए में है पहला, दूसरा, बी में है दूसरा, तीसरा, सी में है पहला, दूसरा, तीसरा और आपका डी में है सभी, ऑल। अब बताएंगे ए में है पहला, दूसरा, बी में है दूसरा, तीसरा, सी में है तीनों, पहला, दूसरा, तीसरा, तीनों और आपका डी में है सभी। आपको बताना है विश्व व्यापार संगठन की स्थापना के पीछे कौन से उद्देश्य थे और आप सभी को इसका उत्तर पता है क्योंकि मैं ये सारी चीज़ें पढ़ा चुकी हूँ, आपके सभी हो जाएंगे, यानी कि आपका पांचवा यहाँ मैं कर दे रही हूँ सभी, आपके सभी हो जाएंगे, बिल्कुल सभी हो जाएंगे। विविध देशों के बीच मुक्त व्यापार और संसाधनों का प्रवाह तथा संवर्धन करेगा, बौद्धिक संपत्ति के अधिकारों का रक्षा करेगा, विविध देशों के बीच व्यापार संतुलन को स्थित करेगा, भूतपूर्व ब्लॉक के देशों और पश्चिमी विश्व के बीच व्यापार का संवर्धन करेगा। इन सभी काम को लेकर के एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को डब्ल्यू टी ओ की स्थापना की गई थी, जो सदस्य देशों के बीच बिना किसी भेदभाव के मुक्त व्यापार को प्रोत्साहन करने के लिए बनाया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है विश्व व्यापार विश्व विश्व व्यापार संगठन के विषय में क्या सत्य नहीं है? विश्व व्यापार संगठन के बारे में क्या सत्य नहीं है? पहला कह रहा है एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में स्थापित हुआ। दूसरा कह रहा है यह सदस्य देशों के बीच व्यापार प्रोत्साहन करता है। तीसरा कह रहा है इसकी उत्पत्ति बहुपक्षीय व्यापार समझौते के उरुग्वे दौर से हुई थी। और चौथा कह रहा है इस व्याप-, इसमें व्यापार में उदारीकरण लाया है, इसने व्यापार में उदारीकरण लाया है। आपको बताना है क्या है जो सही नहीं है डब्ल्यू टी ओ के बारे में। डब्ल्यू टी ओ के बारे में क्या सत्य नहीं है, फटाफट दीजिएगा उत्तर। और ये भी बहुत आसान है, कॉमन सेंस का है, आप सभी को पता है। विश्व व्यापार संगठन को क्यों बनाया गया है? इसकी उत्पत्ति बहुपक्षीय व्यापार समझौते की उरुग्वे दौर से हुआ है और इसका मुख्य काम क्या है? व्यापार को प्रोत्साहन करना, व्यापार संबंधी समस्याओं का निराकरण करना, देश के जो व्यापार हैं उनका संवर्धन करना, उनकी रक्षा करना, सुरक्षा करना, निगरानी करना, लेकिन उदारीकरण नहीं है। आपका पहला बिल्कुल सही है, दूसरा भी सही है और तीसरा भी सही है, केवल और केवल आपका चौथा सही नहीं है। उदारीकरण इसका काम नहीं है। उदारीकरण और एलपीजी आईएमएफ के द्वारा आया था, इसका डब्ल्यूटीओ का इसमें कोई रोल नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व व्यापार संगठन के दोहा चक्र में केंद्रीय मुद्दा क्या रहा? विश्व व्यापार संगठन के दोहा जो चक्र है, इसके जो दौर मतलब मीटिंग्स होते हैं उसको दौर कहा जाता है। तो दोहा जो आपका दोहा दौर है या जो दोहा चक्र है, इसका मुद्दा क्या था? कृषि से संबंधित मुद्दे थे, विकासशील देशों से निर्यात थे, या सेवाओं में व्यापार थे, या व्यापार से संबंधित बौद्धिक संपदा अधिकार था। बताएंगे बच्चा लोग, शानदार प्रश्न है। विश्व व्यापार संगठन के दोहा चक्र में केंद्र बिंदु क्या था, किस मुद्दे पर बात हो रही थी? याद रखिएगा, आपका जो विश्व व्यापार संगठन है इसके दोहा वार्ता दौर में सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण मुद्दा था वो था कृषि सब्सिडी, कृषि सब्सिडी था। और इसके अलावा कृषि आयात नियमों का जो मतलब बनाया गया है इसके बारे में बात की गई थी 2001 में कि कृषि जो आयात है उसमें नियम कैसे होने चाहिए और कृषि को किस तरह की सब्सिडी दी जानी चाहिए, सब्सिडी के मुद्दे पे था और कृषि वस्तुओं के आयात से संबंधित नियम को लेके था, 2001 में हुआ था ये। अगला क्वेश्चन, विश्व व्यापार संगठन के अंतर्गत कृषि पर समझौते के मुख्य तीन स्तंभों में निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? विश्व व्यापार संगठन के अंतर्गत कृषि पर समझौते के मुख्य तीन स्तंभों में निम्नलिखित में से कौन सा एक सम्मिलित नहीं है, आपको ये बताना है। पहला है बाजार पहुंच, दूसरा है आर्थिक समर्थन, तीसरा है निर्यात प्रतियोगिता और चौथा है डंपिंग रोधी व प्रतिपूरक चुंगियां। आपके सामने है चार ऑप्शन और आपको बताना है कि आपके डब्ल्यूटीओ संगठन के अंतर्गत कृषि पर समझौते के मुख्य तीन स्तंभों में कौन सा सम्मिलित नहीं है। कोई एक है जो सम्मिलित नहीं है आपके कृषि के तीन स्तंभों में और आपको वही बताना है। फटाफट उत्तर दीजिएगा, आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा। तो याद रखेंगे क्या है जो सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो फोर है ये इसका सही नहीं है, डंपिंग रोधी व प्रतिपूरक चुंगियाँ ये नहीं है। बाजार पहुंच, आर्थिक समर्थन, निर्यात प्रतियोगिता ये सारी चीज़ें हैं, इसको याद रखेगा। डंपिंग रोधी एवं प्रतिपूरक चुंगियाँ ये विश्व व्यापार संगठन के अंतर्गत कृषि पर समझौते के तहत शामिल नहीं है। बाकी तीनों चीज़ें बाजार पहुंच और आंतरिक समर्थन, निर्यात प्रतियोगिता ये सारी चीज़ें हैं। अगला देखिए, डब्ल्यूटीओ के अंतर्गत सरकारी न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी के अंतर्गत जब सीधे किसानों को भुगतान किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? आपको पढ़ाई हूँ मैं, सब्सिडी देता है ये तीन तरह का। इसमें आपका कह रहा है कि जो किसानों को सीधा फायदा पहुंचाए वो सब्सिडी कौन सी है? ग्रीन बॉक्स सब्सिडी, पीला बॉक्स सब्सिडी, हरा बॉक्स सब्सिडी या आपका गुलाबी सब्सिडी। नीला है, पीला है, हरा है, गुलाबी है। आपको बताना है इसमें से कौन से सब्सिडी के तहत किसानों को सीधा फायदा पहुंचाने का काम किया जाता है। तो सबसे अच्छा उत्तर तो आपका होता अंबर बॉक्स, लेकिन अंबर बॉक्स नहीं है तो अंबर बॉक्स को ही साथ शर्त लागू किया जाता है। आपके नीले बॉक्स सब्सिडी में, ब्लू बॉक्स सब्सिडी में लागू किया जाता है। ये पीला और गुलाबी इसमें नहीं है, हरा है, नीला है और अंबर है। तो आपका नीले बॉक्स के तहत किसानों को सीधा भुगतान किया जाता है। और इससे भी सही उत्तर आपका अंबर बॉक्स होता, अगर अंबर होता तो।
लीजिए फिर से आ गया क्वेश्चन और ये भी देखिए सारे आपके I S P C S के आए हुए क्वेश्चन हैं। कह रहा निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में कभी कभी समाचारों में अंबर बॉक्स, ब्लू बॉक्स और ग्रीन बॉक्स शब्द देखने को मिलता है? डब्ल्यू टी ओ, सार्क या यूनिसेफ या आपका एफ टी ए पर भारत ई यू वार्ता। इसका उत्तर मेरे सभी बच्चों को पता है। इतना अच्छे से पढ़ाई हूँ कि कृषि पे तीन तरह की सब्सिडी आपका जो विश्व बैंक है वो देता है। आपका ब्लू बॉक्स है, अंबर बॉक्स है और ग्रीन बॉक्स है, तो नो डाउट आप सभी को पता है। और मैंने ये भी बताया था कृषि सब्सिडी के तहत जो डब्ल्यू टी ओ है ये विकासशील देशों को कितना परसेंट देता है? विकासशील देशों को ये देता है कितना परसेंट छूट देता है? तो दस परसेंट का सब्सिडी देता है। विकसित को कितना देता है? विकसित को ये देता है पाँच परसेंट, आपने पढ़ा है। विकसित को कृषि सब्सिडी अपने यहाँ पाँच परसेंट देने का अधिकार है और विकासशील अपने यहाँ दस परसेंट सब्सिडी दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, विशिष्ट रक्षोपाय क्रियाविधि, स्पेशल सेफ गार्ड मैकेनिज्म मुहावरा निम्नलिखित में से किसी के कार्यों के संदर्भ में समाचारों में चर्चा में आता है? आपको बताना है विशिष्ट रक्षोपाय क्रियाविधि, जिसको कहते हैं स्पेशल सेफ गार्ड मैकेनिज्म। आपको मैंने पढ़ाया है, आ, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताया है कि विशेष रक्षोपाय क्या है या स्पेशल सेफ गार्ड क्या है, आप सभी को पता है क्या है। ये संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम है, विश्व विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा है या आसियान से जुड़ा है या आपके जी ट्वेंटी से जुड़ा है। तो क्या हो जाएगा? विशिष्ट रक्षोपाय क्रियाविधि या स्पेशल सेफगार्ड मैकेनिज्म, ये आपका किससे जुड़ा हुआ है? डब्ल्यू टी ओ से जुड़ा, विश्व व्यापार संगठन से जुड़ा हुआ है। ये ऑप्शन नंबर जो दो है ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ये आप लोगों ने देखा था ना, ये आपका स्पेशल मैकेनिज्म क्या होता है मैंने आपको बताया भी था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। टैरिफ और व्यापार संबंधी साधारण करार गैट के अधीन सर्वाधिक अनुग्रह भाजन राष्ट्र M S M F N खंड में विच्छित है। देखिए कुछ भी नहीं है, आपका पढ़ा हुआ आईएएस का क्वेश्चन है। कह रहा है टैरिफ और व्यापार संबंधी साधारण करार जिसको गैट कहते हैं के अधीन सर्वाधिक अनुग्रह भाजक राष्ट्र M F N most favoured nation, most favoured nation मैंने पढ़ाया है ना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में मोस्ट फेवर्ड नेशन जो है ये क्या होता है। पहला कह रहा है कुछ देशों के प्रति अधिकतम अनुग्रह, दूसरा कह रहा है सभी देशों के प्रति अधिकतम अनुग्रह, तीसरा कह रहा है किसी भी देश के प्रति कोई अनुग्रह नहीं, चौथा कह रहा है कुछ देशों के बीच कोई अनुग्रह नहीं। तो मैंने आपको कहा था मोस्ट फेवर्ड नेशन के तहत जो राष्ट्र होते हैं वो अपने कुछ दोस्ती, जिनके साथ दोस्ती होती है, अच्छा संबंध होता है, ऐसे राष्ट्रों को ज़्यादा सहायता या अनुदान या लाभ पहुंचाना चाहते हैं। लेकिन विश्व व्यापार संगठन कहता नहीं, मोस्ट फेवर्ड नेशन के तहत आपको सभी देशों को वही रियायतें, वही फायदे देने होंगे जो आप अपने खास देशों को देना चाहते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, सभी देशों के प्रति अधिकतम अनुग्रह, यानी कि जो फायदा आप देंगे वो सभी को देना होगा। इसमें कुछ कंडीशन है, मैंने आपको बताया था, अगर क्षेत्रीय संगठन है, इस तरह की बातें हैं तो आप दे सकते हैं, अन्यथा आप भेदभाव नहीं कर सकते। अगला देखिए, डब्ल्यूटीओ का पूर्ववर्ती नाम क्या था? डब्ल्यूटीओ को पहले किस नाम से जाना जाता था? अंकटाड, यूनिडो, गैट या ओईसीडी? इसका उत्तर भी मेरे सभी बच्चों को पता है कि डब्ल्यूटीओ को पहले गैट के नाम से जाना जाता था। पहले इसका क्या नाम था? गैट नाम था। गैट आपका पहला इसका नाम था। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के माल के भौगोलिक संकेत रजिस्ट्रेशन और सर अधिनियम 1999 निम्नलिखित में से किससे संबंधित दायित्व का अनुपालन करने के लिए किया गया था? आपको बताना है कि जो भारत में माल के भौगोलिक संकेतक रजिस्ट्रेशन और संरक्षण अधिनियम 1999 को निम्नलिखित में से किससे संबंधित दायित्वों के अनुपालन के लिए लागू किया गया था? आईएलओ के, आईएमएफ के, यूएनसी सीटीईडी के या डब्ल्यूटीओ के? फटाफट उत्तर दीजिएगा, ये भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और आप सभी को इसका उत्तर पता होगा क्या है जो सही हो जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो है आपका डब्ल्यूटीओ। डब्ल्यूटीओ आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत में विश्व व्यापार संगठन के निर्देश के अनुरूप सुव्यवस्थित बहुत जो आपके बौद्धिक संपदा अधिकार है इसके प्रणाली के संरक्षण के लिए काम करना शुरू किया है और इसी के लिए भौगोलिक संकेतक जो देता है सरकार अधिनियम 1999 के तहत, ये क्या करते हैं, संरक्षण देते हैं ना वस्तुओं को और अन्य चीज़ों को। अगला देखिए, गैट का तात्पर्य क्या है? गैट का फुल फॉर्म बताना है आपको। Geneva agreement for trade and transport, दूसरा कह रहा है general agreement on tariff and trade, तीसरा कह रहा है guideline of assisting tariff and trade, तीसरा कह रहा है मतलब लास्ट कह रहा है government association for trade and transport. इसका उत्तर भी मेरे सभी बच्चों को पता है क्योंकि मैंने ये पढ़ाया है। गैट का तात्पर्य क्या होता है? General agreement on tariff and trade, जिसको हिंदी में कहते हैं प्रशुल्क एवं व्यापार पर सामान्य समझौता। प्रशुल्क एवं व्यापार पर सामान्य समझौता, general agreement on tariff and trade, ये आपके गैट का फुल फॉर्म है। हिंदी और इंग्लिश दोनों जान लीजिएगा। कह रहा है गैट कार्यालय कब और कहाँ स्थापित किया गया था? गैट कार्यालय कब और कहाँ स्थापित किया गया था आपको ये बताना है। पेरिस में उन्नीस सौ अट्ठावन में, रियो डी जनेरियो 1948 में, न्यूयॉर्क में 1948 में या जिनेवा में 1948 में। आपके सामने है ऑप्शन और आपको देना है जवाब। गैट का कार्यालय कब स्थापित किया गया था?
तो आपका जो व्यापार को बढ़ावा देने के लिए और प्रशुल्क को घटाने के लिए 1947 में जिनेवा में एक मीटिंग हुई कि एक संगठन हो जो व्यापार को बढ़ावा दे और प्रशुल्क को घटाए। और इसी मीटिंग के बाद 1 जनवरी 1948 को जिनेवा में आपके गैट का मुख्यालय बनाया गया। गैट की स्थापना हुई 1 जनवरी 1948 में। इसी का स्थान आगे चल के डब्ल्यूटीओ लेता है 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में। तो गैट 1 जनवरी 1948, डब्ल्यूटीओ 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे, दोनों का स्थापना ईयर याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन देखिए, डंकल प्रस्ताव संबंधित है। डंकल प्रस्ताव किससे संबंधित है? आपको पढ़ाते हुए क्लास में मैंने पढ़ाया था, अगर याद होगा तो बहुत अच्छी बात, अन्यथा कोई बात नहीं है। बताएंगे डंकल प्रस्ताव संबंधित है किससे? भारतीय रुपए के अवमूल्यन से, तकनीकी ज्ञान का आयात से, बौद्धिक संपत्ति के अधिकार से या निर्यात हेतु औद्योगिक उत्पादन की गुणवत्ता से। किससे संबंधित है आपका डंकल प्रस्ताव? आपको ये बताना है और ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपका जो सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, बौद्धिक संपदा के अधिकारों से। आप सभी को पता होगा जो आपका गैट है, इसकी जो मतलब बैठक होती है इसको दौर कहा जाता है। जो उरुग्वे दौर है इसी में बात किया गया था। डंकल महोदय जो थे उन्होंने, वो महानिदेशक थे गैट के, आर्थर डंकल, उन्होंने उरुग्वे दौर में एक प्रस्ताव रखा था कि अब हमें जो बौद्धिक संपदा की चीज़ें होती हैं, बौद्धिक संपत्ति के अधिकार होते हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट होता है, उसके व्यापार को भी बढ़ावा देना चाहिए। क्योंकि जो आपका गैट है ये केवल गुड्स के व्यापार को बढ़ावा देता था, ये बौद्धिक संपत्ति के अधिकार को बढ़ावा नहीं देता था। तो ये मिस्टर आर्थर डंकन ने कहा उरुग्वे दौर में उन्नीस सौ इक्यानवे में जो हुआ था कि हमें बाकी चीज़ों के व्यापार को भी बढ़ावा देना चाहिए, जिसमें आपकी सेवाएं भी आती हैं, जिसमें आपके बौद्धिक संपत्ति के अधिकार भी आते हैं। तो ये किससे है डंकल प्रस्ताव? बौद्धिक संपत्ति के अधिकार के। इन्हीं सब चीज़ों के बाद गैट को हटा करके डब्ल्यूटीओ बनाया गया, जो सभी चीज़ों के व्यापार को, आयात निर्यात को, संरक्षण को, संवर्धन को बढ़ावा देता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसको ट्रिप्स समझौते में संरक्षण प्रदान करने के लिए सम्मिलित नहीं किया गया है? आपको बताना है ट्रिप्स समझौते में कौन है जो शामिल नहीं है। पहला कह रहा है व्यापार मार्ग, दूसरा कह रहा है एकीकृत सर्किट के रूपांकृत का बाह्य स्वरूप, तीसरा कह रहा है भौगोलिक संकेतक और चौथा कह रहा है पौधा उत्पादन। ट्रिप्स के तहत किसको शामिल नहीं किया गया है आपको ये बताना है। फटाफट उत्तर दीजिएगा, एकदम कॉमन सेंस का है। व्यापार मार्क है, एकीकृत सर्किट के आपका रूप रूपाकृत का बाह्य रूप है, भौगोलिक संकेतक है या पौधा उत्पादन है। तो आप सभी को पता है कि पौधा उत्पादन को ट्रिप्स समझौते के तहत संरक्षण प्रदान नहीं किया गया है। इसमें पेटेंट को, भौगोलिक संकेतक को, कॉपीराइट को, इंटीग्रेटेड सर्किट की रूपरेखा को, ट्रेडमार्क को, इन सबको दिया गया है, लेकिन पौधा उत्पादन इसमें नहीं आता है। ये पौधा उत्पादन का कोई मतलब ही नहीं है यहाँ पे।
अगला क्वेश्चन देखिए, आपका पढ़ा हुआ है, लिखवाया भी है मैंने, जी ट्वेंटी में कौन कौन से देश शामिल है, कब स्थापना हुआ, कहाँ मुख्यालय है, सारी चीज़ें। चलिए देखते हैं आप लोग क्या उत्तर देने वाले हैं। आपके सामने है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस समूह के सभी चारों देश जी ट्वेंटी के सदस्य हैं? बताएंगे इसमें से कौन से हैं जो जी ट्वेंटी के सदस्य हैं। आपके सामने है ऑप्शन, पहले में है अर्जेंटीना, मैक्सिको, दक्षिण अफ्रीका एवं तुर्की, दूसरे में है ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, मलेशिया एवं न्यूजीलैंड, तीसरे में ब्राज़ील, ईरान, सऊदी अरब और वियतनाम, चौथे में इंडोनेशिया, जापान, सिंगापुर और दक्षिण कोरिया। फटाफट उत्तर देंगे बच्चा लोग, इनमें से कौन से चार देशों का समूह है जो जी ट्वेंटी के सदस्य देश हैं? जी ट्वेंटी आप सभी को पता होगा, इसमें बीस देश हैं। जी ट्वेंटी की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था और इसके बीस सदस्य देश हैं, जिसमें अर्जेंटीना है, ऑस्ट्रेलिया है, अमेरिका है, ब्राज़ील है, कनाडा है, चीन है, फ्रांस है, जर्मनी है, भारत है, इंडोनेशिया, इटली, जापान, मैक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया भी है, यूनाइटेड किंगडम भी है, यूरोपीय, यूरोपीय संघ भी है। तो आपके आ, क्या सही हो गया है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका बिल्कुल सही है, अर्जेंटीना, मैक्सिको, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की, कोरिया वगैरह भी इसी में शामिल हैं। तो बीस देशों का ये आपका संगठन है। और देखिए ये क्वेश्चन आपका पूछा हुआ है यूपीएससी में, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से विश्व बैंक की कौन सी संबद्ध संस्था विश्व के निर्धन तथा जो आपके गरीब राष्ट्र होते हैं, निर्धनतम राष्ट्रों को गरीबी उन्मूलन हेतु सहायता करता है। मैंने आपको पढ़ाया था विश्व बैंक के समूह में कौन सा सदस्य निर्धनतम को पैसा देगा, कौन निवेश करने के लिए पैसा देगा, कौन बीमा के लिए पैसा देगा, ये सारी चीज़ें हैं। अलग-अलग पांच संगठन हैं और उसमें से सभी संगठन के अलग-अलग काम है। ये देखिए बहुत ही शानदार प्रश्न है और यूपीपीसीएस दो हज़ार अट्ठारह में आया हुआ है कि आपका कौन है जो आपका निर्धनतम राष्ट्र को गरीबी उन्मूलन के लिए सहायता करता है। पहला ऑप्शन है आपका अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, दूसरा अंतर्राष्ट्रीय विकास बैंक, तीसरा बहुपक्षीय निवेश गारंटी एजेंसी और चौथा है अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक कोष यानी कि आईएमएफ। आपके सामने है चार ऑप्शन और आपको बताना है कि कौन है जो निर्धनतम राष्ट्रों को गरीबी उन्मूलन हेतु सहायता प्रदान करेगा। तो आपका जो सही है वो है आपका अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ। अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ जिसको आईडीए कहते हैं, जिसकी स्थापना 24 सितंबर 1960 को हुआ था। इसी को उदार शर्तों पर ऋण, ऋण देने के उद्देश्य से विश्व बैंक के एक पूरक इकाई के रूप में स्थापना हुई थी। ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, ये गरीब से गरीब देशों को उनकी गरीबी को दूर करने के लिए पैसा देता है। याद रखिएगा आईडीए अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ। अगला देखिए, निम्न में से किसके द्वारा मानव विकास सूचकांक एचडीआई सर्वप्रथम विकसित किया गया? किसके द्वारा एचडीआई सर्वप्रथम विकसित किया गया था? यूएनडीपी द्वारा, यूनिसेफ द्वारा, आईएमएफ द्वारा या अंकटाड द्वारा? इसका उत्तर भी मेरे सभी बच्चों को पता होगा because मैंने ये पढ़ाया है। आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा? निम्न में से किसके द्वारा मानव विकास सूचकांक सर्वप्रथम विकसित किया गया था? तो आप सभी को पता होगा संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम जिसको यूएनडीपी कहते हैं, इसी के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ नब्बे से वार्षिक आधार पर मानव विकास सूचकांक प्रकाशित किया जाता है। ये चीज़ें याद रखिएगा। और मोस्टली इसमें नॉर्वे ही शीर्ष पर रहता है। तो क्या हो जाएगा आपका? U N D P, U N D P United Nation Development Programme के द्वारा ही आपका एच डी आई सूचकांक जारी किया जाता है। अगला क्वेश्चन भी शानदार है, आपका पड़ा हुआ है, दीजिएगा जवाब। हाल ही में पहला लैंगिक सामाजिक मानव सूचकांक निम्न में से किसके द्वारा जारी किया गया है? ये नया सूचकांक है, आपके लिए बिल्कुल नया होगा, एकदम लेटेस्ट है। ये कह रहा है हाल ही में पहला लैंगिक सामाजिक मानव सूचकांक निम्न में से किसके द्वारा जारी किया गया है? तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। विश्व बैंक है, विश्व बैंक और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम है, या विश्व बैंक और नीति आयोग है, या संयुक्त विकास का, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम है। तो याद रखेंगे बच्चा लोग, आपका 5 मार्च 2020 को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा पहला लैंगिक सामाजिक मानव सूचकांक जारी किया गया है। और इस रिपोर्ट में महिलाओं के खिलाफ सर्वाधिक पूर्वाग्रह वाला जो देश है वो पाकिस्तान को बताया गया है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा महिलाओं के बारे में पूर्वाग्रह लोग रखते हैं और सबसे कम पूर्वाग्रह वाला देश एंडोरा को बताया गया है। एंडोरा को कहा गया सबसे कम पूर्वाग्रह है यहाँ महिलाओं के बारे में लोगों के अंदर, और पाक को कहा गया कि यहाँ सबसे ज़्यादा पूर्वाग्रह है पुरुषों में महिलाओं को लेकर के। याद रखिएगा कौन इसको जारी करता है, संयुक्त राष्ट्र विकास क्रम कार्यक्रम इसको जारी करता है लैंगिक सामाजिक मानक सूचकांक। ये लेटेस्ट नया है सूचकांक, इसलिए इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन भी आपका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। निम्नलिखित में से किसने भारत के आर्थिक विकास पथ को रोजगार विहीन, जड़ विहीन, निष्ठुर, आवाज विहीन और भविष्य रहित कहा है? शानदार प्रश्न है, आपको बताना है। ये देखिए आपके लोअर पीसेस 2015 में आया था कि किस संगठन ने भारत के आर्थिक विकास पथ को कहा ये रोजगार विहीन है, जड़ विहीन है, निष्ठुर है, आवाज विहीन है और भविष्य रहित है। आईएमएफ है, विश्व बैंक है, या यूएनडीपी है, या डब्ल्यूटीओ है। कौन कह सकती है ऐसी बात विकास के मुद्दे पर भारत जैसे देशों के लिए? तो याद रखिएगा आपके संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने विकासशील देशों के बारे में ऐसी बातें कही कही कि जो विकासशील देश हैं उनका जो पथ है वो रोजगार विहीन है, जड़ विहीन है, निष्ठुर है, आवाज़ विहीन है और भविष्य रहित है। यूएनडीपी द्वारा ऐसी बातें की गई हैं क्योंकि विकासशील देश में जो नीति निर्माता हैं उनकी जो कार्य पद्धति है वो अच्छी नहीं होती है, इसीलिए ये बात कहा है यूएनडीपी ने विकासशील देशों के लिए, और विकासशील देश में भारत भी आता है, इसलिए भारत के बारे में ये बात कही गई है।
यू यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय कहाँ है? यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स में है, बान में है, कोपेनहेगन में है या पेरिस में है? फटाफट देंगे उत्तर बच्चा लोग। यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय कहाँ है? और आप सभी को ये याद होना चाहिए, उन्नीस सौ सत्तावन को रोम संधि के अनुसार यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना की गई थी, जिसका मुख्यालय कहाँ है? बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है। याद रखिएगा कहाँ है आपकी जो ये है, ये है आपका बेल्जियम, बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स में है इसका मुख्यालय। इम्पॉर्टेंट है, स्थापना कब हुआ है? उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ है यूरोपीय संघ की स्थापना। इसका मुख्यालय बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। तो उम्मीद है बच्चा लोग आज की क्लास अच्छी लगी होगी और आप लोग पीछे से रिवीजन खुद से भी करते रहिएगा, क्योंकि बहुत सारे पॉइंट हैं, मैं कितना भी कोशिश कर रही हूँ अपनी तरफ से आपको सब कुछ देने का, लेकिन आप लोग खुद से भी डिटेल क्लास का और प्रैक्टिस सेशन का बार-बार रिवीजन कर लीजिएगा, वहाँ से भी हेल्प मिल जाएगा। और आगे भी हम अभी करवाते रहेंगे आप लोगों को, तो आप लोग बिल्कुल निराश मत होइएगा, मेहनत कीजिए खूब अच्छे से। आज के लिए इतना ही, thank you, thank you so much.